नमस्कार न्यूज एट्रीन अपडेट देखा हैं आप आपके साथ मैं हूँ संतोष कंगवार पुलेटिन की शुवात करेंगे सबसे महत्पूर्ण खबर के साथ पटना के नासरी गंश नाभादसे पर न्यूज एट्रीन की खबर का बड़ा सर हुआ है खबर के बाद सिक्षा बेभाग के ACS ने सभी जिलों के डियम को बाल ग्रस्त इलाकों में स्कूल बंद करने का अधिकार दे दिया है ACS ने खुद पूरे मामले पर न्यूज एट्रीन से एक्स्कूल बाच्वित की और कहा कि सिक्षा के डूबने का मामला काफी दुखद है और इसी को गंभीरता से देखते हुए सभी डियम को या आदेश दिया गया है वहीं उन्होंने कहा कि इसके साथ ही सभी बाढ़ ग्रस्त इलाकों में सरकारी नाव और लाइफ जैकेट की ब्यवस्था करने की भी आदेश दिया गया है शिक्षा बिभाग के ACS ने कहा कि ऐसे मामलों में जो मौपजा सरकारी कर्मी को दिया जाता है वो दिये जाएंगे शिक्षा बिभाग के ACS से बात की News 18 समवादाता रजनीश कुमार ने निउज 18 की खबर का एक बार फिर से बड़ा असर हुआ है और शिक्षा बिभाग के ACS डॉक्टर से जारत ने सभी जिलादिकारियों को बड़ा आदेश जारी कर दिया है आदेश क्या है सिधी बाचित करेंगे सर जिस प्रकार से नासरी गंज में शिक्षक बाला जो हादसा हुआ है उसके बाद मांगें उठने लगी है और निउ जेटिंग जरी अपील ही की गई है क्या आदेश जारी किया गया है कि जो गटना है काफी दुखद है कि एक सिक्षक नदी में डूग गया है और इस अबद में केवल हम लोगने सपष्ट किया है कि जो बच्चे हैं स्टूडन्स हैं और टीचर्ज हैं यह सुरक्षित पड़ें उनकी सुरक्षा भी बहुत महतपून है और इसलिए हम लोगने यह रिक्रेट किया है और को कि जो आपदा प्रबंदन के जो नियम है बाढ़ के उसके अंतरगत बियम लोग स्वयम किसी स्कूल को बंद करने का आदेश पारित कर सकते हैं तो यह स्वतंतरता है यह जो जो आदेश है जो आपदा प्रबंदन के जो अधिनियम है नियम आप जो भी सिसंगत कानून है, इसमें आप पाल रहत करते हैं। जो लाइफ जैकेट है, उसका इंतियाम करेंगे। एक बड़ी चुनावती भी है। सरकारी ना अलड़ी व्यवस्ता आम जन्ता के लिए भी की गई है। हमने इतना ही काया कि समय पर मा उपलब रहे ताकि बच्चे और स्टूरंट्स टीचर्स जो हैं समय पर जाएं। सरकारी कर्मी का होता है। आश्च नालंदा के बिहार शरीफ में ठेला फुटपात दुकानदारों ने सलक जाम कर हंगामा किया। इस दौरान आगजनी भी की गई। हंगामा कर रहे दुकानदारों ने आरोप लगाया है कि बिहार शरीफ नगर निगम की ओर से अतिक्रमल के नाम पर दुकानदारों का ठेला जब्त कर लिया गया। जिससे उनकी रोची रोटी पर संकट आ गया है। ऐसे में गुसाय दुकानदारों ने नगर निगम के खिलाफ आक्रोश रताते हुए साड़क जाम कर दिया। वहीं मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुँची और दुकानदारों को समझाने की कोशिश की गई। तो यह तस्वीरे हैं जब आगजणी की गई फुटपात पर जो ठेला लगाए जाते हैं उनको जब्त करने का आरोप लगा है नगर निगम पर बताए जारा है कि अतिकर्मण हडाने के नाम पर ठेलों को जब्त किया गया है जिसके बाद जो ठेले के मालिक हैं उनका ये कहन है कि उनकी रोजी रोटी पर शंकट आ गया है और इसी को लेकार ये आगजणी की गई है नारेवाजी की गई प्रदर्शन किया गया अगर पढ़ना से बड़ी खबर मिल रही है यूपती का शब मिलने से संसनी फैल गई है गंगा नदी के किनारे पहुची थी यूपती जिसका शब मिला है घटना से कई यूपतीया लापता बताई जा रही है अलग अलग थानाक्षेत्रों से लापता बताई जा रही है ये यूपतीया शब की सुक्षना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुची कई परिशन भी घटना इस्तल पर पहुच शब की शुनाखत करने में जुटी हुई है पुलिस मरीन ड्राइब गंगा नदी के किनारे का ये पूरा मामला है जहां यूबती का शब मिलने से संसनी फैल गई है बताये यह जा रहा है कि गंगा नदी के किनारे यूबती का शब मिला है पटना से कई यूबतियों के लापता होने की भी खबर मिल रही है अलग-अलग थानाक्षेत्र से ये यूबतियां लापता बताई जा रही है शब की सूचना मिलने पार पुलिस मौके पर पहुँची कई परिशन भी घटना स्तल पर पहुँची है शब की शिनाक्ष करने में पुलिस जुट गई है मरीन ड्राइब गंगा नदी किनारे का ये पूरा मामला बताय जा रहा है मोतियारी पुलिस ने 15 करोन की चरस बरामत की है हर सिद्धी पुलिस ने 60 किलो चरस के साथ दो तसक्रों को ग्रफतार किया है जिनके नाम साजन कुमार और राजु कुमार है हर सिद्धी और सुगौली इलाके में चरस की बड़ी खेप लाई जा रही थी बाइक जाच के दौरान दोनों तसक्रों को ग्रफतार किया गया है जिनके पास से दो बोरो में कुल 60 किलो 500 ग्राम चरस के 121 पैकेट बरामत किये गए हैं पुलिस अब इस बात की जाश में लगी है कि आखिर डिलीवरी कहां से होनी थी और कौन-कौन लोग इसमें शामिल है पुलिस का कहना है कि चरस की खेप को दिल्ली भेशने की प्लानिंग थी पर हर सिद्धी बैरियाडी के जोसी सानी के घर से भी 30.5 के जी चरस बरामत की होई है और पटना इम्स के मुख सुरक्षा पददकारी पर गोली बारी मामले का खुलासा हो गया है पुलिस ने दो अपराधियों को ग्रफतार किया है एक का नाम गुड्डू यादब है और दूसरे का नाम राजकुमार है जो पटना इम्स में गार्ड है कि इम्स में गार्ड रखने को लेकर ये लोग कमिशन लेकर लोगों को रखवाते थे पूरे मामले की जानकारी पर पिंकु यादब को देते थे इस मामले में ये भी खुलासा किया गया है कि पिंकु यादब के कहने पर ही ये घटना अनजाम दी गई दोनों के खुलासे के बाद साफ हो गया है कि पिंकु यादब जो आर्जवेडी विधायाक रीतलाल यादब का भाई वही इस पूरी घटना का मास्टरमाइंड है कि जो धंकी दी गई थी उसमें ये बोला गया था क्यूंकि आपके द्वारा बार्ड मकामा द्वारा विक्ति रखा जा रहा है और कोत्मा और हमारे एरिया का नहीं रखा जा रहा है इसलिए आप क्रिपा करके हमारे वाले एरिया के लोगों को भी रखे ये तो डेफिनिटली और मदुवनी से बड़ी खबर मिल रही है सदर अस्पताल में आग लगी नम निर्मित भवन में याग लगी है शौट सर्किट से आग लगने की घटना बताई जा रही है लाखों के उपकांट जलकर राख हो गए है दमकल की गालियों ने आग पर काबू फिलाल पा लिया है अस्पताल की दूसरी मंचिल पर आग लगने की घटना हुई ओटी समेत दो कमरों में ये आग लगी तस्पीरे स हमा आपकी टिलिविजन स्क्रीन पर रेस्क्यू के दौरान की जब आप दमकल की गालियों ने आग पर काबू पाया उस दौरान की ये तस्पीरे है मदवनी से एक खबर बता रहे है जहां सदर अस्पताल में आग लगी नब निर्वित भवन में ये अगनी कांट हुआ है सर्किट से आग लगी लाखों के उपकन जलकर खाक हो गए दमकल की गालियों ने आग पर फिलहल काबू पा लिया है अस्पताल की दूसरी मंजिल पर आग लगने की ये घटना हुई है तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे है ओटी समय दो कमरों में ये पूरा अगनी कांट हुआ है और कंद्रिये जीयेश्टी की बड़ी कारवाई सामने आ रही ब्यार के ब्यापारी को ग्रफ्तार किया गया है ब्यापारी प्रेम सुन्दर शौदरी पर जीयेश्टी चोरी कारोप लगा है फरशी बिल बनाकर इसे लेकर शापे मारी हुई है अभी इसमें शामिल कई लोगों की जाच चल रही है मुझाफरपूर के रहने वाले व्यापारी नाम पेम सुन्दर चौधरी को ग्रफतार कर लिया गया है और ब्यार में पुलिस प्रशासन की सकती के बाद भी शराप का कारोबार जारी है मामला गूंदिया बरौनी एक्सप्रेस का है जहां सामाजविक कारिकरता की पहल से शराप की बड़ी खेप पकड़ी गई प्रेन की सेकंड एसी बोगी से सफर करने के दौरान सामाजविक कारिकरता प्रेंका जहा को वर्ड़ बॉय की हरकत से शक हुआ गाजिपूर के बाद इस्टेशन पर प्रेंका जहा ने शराप की खेप बोगी में लोड होते हुए देखा इसके बाद जब रात दो बजे तलाशवी ली गई तो शराप की खेप मिली ट्रेन के हाजिपूर पहुँचने पर जी आरपी और आर्पी अफ ने शराप को जब्त कर लिया साथी आरूपी को भी ग्रफतार कर लिया लेकिन टीटी ए फरार हो गया पूरे मामले में रेल्वे करमचारी और माफिया में साथ गार्ड के आरूप लग रहे हैं कि यह गोंद्या बरोनी एक्सप्रेस ट्रेन की स्थिति ऐसी है सकेंड एसी में हम लोगों को करीब दो बजे रात को यह सराब मिली यह सराब की बड़ी बड़ी ब्याग देख रहे होंगे यह और एक ही यह कि यह मिली है और जब स्टाप और टीटी से बात कियें कि परसासन को बुला दीजिए ताकि हम लोग भता सकें तो स्टाप बोला मेरे पास जीर्प आपका नंबर नहीं है और टीटी साहम ने कहा कि कोई बात नहीं ब्याग आपका नहीं हम हटा देते हैं यह इस पस्ट है कि इसमें सारे लोग मिले हुए हैं में लापरवाही को लेकर निलंबित कर दिया गया है इंस्पेक्टर थाना प्रवारी रंजीत शर्मा दरोगा विकास मंडल और शौकिदार सुभाश कमार यादब को निलंबित किया गया है एससपी जगुनात रेड़ी ने यह कारवाई की पुष्टी की है और वेहार में जारी लेंड सर्वे को लेकर ग्रामील इलाकों के लोगों की परिशानी भी हो रही है जिसे न्यूजेट्रीन प्रमुकता से दिखा रहा है न्यूजेट्रीन की खबर पर राजस्प और भूमी सुधार मंत्री दिलीव जैस्वाल ने बड़ा एलान किया है उन्होंने कहा कि लोगों की परिशानी को देखते हुए जल्द ही एक टास्क फोर्स बनाये जाएगा टॉल फ्री नंबर भी जारी किया जाएगा जिस पर लोग अपनी समस्या बता सकेंगे जिनका समादान भी किया जाएगा भूमी सुधार मंत्री ने लोगों की समस्या मजबूती के साथ उठाने के लिए न्यूज एट्रीन को धन्रवाद दिया हर भागलपूर के नबगश्विया में एक बार फिर बिन्द टोली बांद पर पानी का दबाब बढ़ने से कटाब शुरू हो गया है वहीं कटाब की ज्वानकारी मिलते ही स्ट्री और स्ट्री प्यों मौके पर पहुंचे और कटाब रोधी कारे शुरू करवाया देखिए न्यूज एट्री इन समवादाता विकास कुमार सिंग की रिपोर्ट किनारे बांद पर डाला जा रहा है ताकि जो पानी का दवाद है और आभी भी आप लोग देख सकते हैं कि काम जारी ही है भागलपूर नबगचिया के विंद्टोली बांद पर एक बार फिर से पानी का दवाद पढ़ने के साथ ही कटाव सुरू हो गया हलांकि सुचना मिलते ही अधिकारी मौके पर पहुचे हैं और कटाव रोधिकारे शुरू कराया गया है फिर एक बार गंडा का जलस्तर पढ़ने के बाद अस्पर संखिया नो पर भारी दवाव पानी का हुआ है इसके साथ जो है कटाव सुरू हो गया था लेकिन कटाव रोधिक कारी जो है वो कराया जा रहा है जियो बैग जो है वो गंडा के किनारे बांध पर डाला जा रहा है ताकि जो पानी का दवाव है वो कम हो सके और जो कटाव है उसे समय रहते ही रोका जा सके पताने की बिंद टोली बांध तक्रीबन दो सो मीटर तक धोस्थ होने के साथ ही इलाके में पानी से भयावय स्थिती उत्पन हो गई थी और लगातार इस बांध पर पानी का दवाव बढ़ता ही जा रहा है विकास कुमार सिंग नियो जटीन भागलपूर और बगहा में गंड़क नदी नाव हादसे में लापता सभी लोगों को सुरक्षित रेस्क्यू कर लिया गया इसी के साथ प्रशासन की मनाही के बाद भी नदी में नाव चलाने बाले नाविकों के खिलाफ कारवाय शुरू कर दी गई है आपको बता दें कि बितहा के प्रशासन की ओर से गंड़क नदी के जालिस्तर में बढ़ोत्री को देखते हुए छोटी और अनिबंदित नाव को नहीं चलाने की अपील की गई कि अम लोग जाच किये है उनने पता चला है कि छए लोग स भार देनमे और पूर में प्रशासन के दौरा इनाव को मना किया गया था करामियों लौक की प्रति-पुरी जग रुकता चलाई गयी थी कि कोई थी नदी में नहीं उतरेगा किस विप्रकार की कोई private नाव नदी म नहीं और जिसने भी ये कीया है जिसके माधियम संचलन कीया गया है उनके उबर कानूनी कारवाइए की जायेगी नेपाल के तराई में अधिक बारिश होने से मोत हारी के कई इलाकों में बाल का पानी फैल गया है बोड़ी गंड़क के जल स्तर में भी लगतार बड़ उत्री हो रही है इस बज़े से सुगौली के निश्ट्रे इलाकों में पानी फैल गया सुकुल पाकर पंचयत के चिलजपटी के कई वाड के लोगों की परिशानी बढ़ गई है कैस्त्रे हिंद बांध पर कई परिवार पुराना जो तूट गया था लेकिन बाड के समय में भी मरम्मत नहीं कराई जा सकी पानी आता है तो डूप जाता है सुगौली हम लोग बार बजार करने में बहुत ज़्यदा दिकत होता है अच्छा यहां से बलक भी जाना पड़ता है तो पानी अभी नहीं कर जाते है अगर पानी कस्क्या जहता हुआ तो बांध भी तूटा हुआ है अच्छा उसी का पानी है इधर जो आ रहा है गीता घाट आश्रम कालोनी में गुटने भर तक पानी भर गया है जिससे लोगों को आने जाने में परिशानी हो रही लोगों ने बताया कि कई बार शुकायत करने के बाद भी साड़क को उंचा नहीं किया गया जिससे इस्थानी लोगों में काफी नाराज़की देखी जा रही है जंबू कश्मीर विदानसभा शुनाओ को लेकर कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफरेंस के समझोते पर डिप्टिसियम समराट शौधरी ने हमला बोलते हुए कहा हम यह जानना चाहते हैं कि नेशनल कॉंफरेंस कहती है कि हम 370 बाहल करेंगे कॉंग्रेस बताई कि इस मुद्दे पर उसके साथ है कि नहीं National Conference से कहती है कि कश्मीर एक अलग देश के नाम से जाना जाए Congress पताई कि तिरंगा को हटाना चाहती है या नहीं देश को बनाना चाहती है या नहीं Party को यह बताना चाहिए पूरे भारत को कि क्या 307 के साथ जो National Conference कहती है कि 307 फिर से बाहल करेंगे आर्टिकल 35A फिर से हम बहाल करेंगे तो कांग्रेस पाटी उनके साथ है या भारत के लोगों के साथ है तो इस बुलेंट में फ्लालत नहीं आप देखते रही है न्यूजेटी इन ब्यार फार खड़ू